ठीक आई स्वागत आप सब का नेम डैरीज में तो आज का हमारा नाम है हेमंत आज हम देखेंगे कि हेमंत नाम का राशी फल क्या होता है उसका भविशय उसका व्यक्तित्व कैसा होता है तो आई ये शुरू करते हैं अगर आप अपने बच्चे का नाम हेमंत रखना चाते हैं तो आपको उसका अर्थ पता होना चाहिए जिससे आप अपने बच्चे को बच्चे के जीवन को एक नई दिशा दे सकते हैं हेमंत नाम का अर्थ गोल्ड या भगवान बुद्ध होता है इनका शुबंक दो और इनकी राशी करक होती है करक राशी का स्वामी ग्रह चंद्रमा है भगवान शंकर को करक राशी का आरा द्यदेव माना जाता है इस राशी के हेमंत नाम के लड़कों में पाचंत अंदर काफी कमजोर होता है जिस वजह से अकसर पेट की समग्शन हों जैसे गैस, कब्ज आदी से ये पीडित रहते हैं इनके पेट, हर्ट और छाती के रोगों से पीडित होने का खत्रा काफी जादा होता है करक राशी के हेमन दाम के लड़कों में चेचक और कैंसर होने का खत्रा भी काफी होता है इस राशी के हेमन दाम के लड़कों का दिल काफी अच्छा होता है ये दूसरों की परिशाने को समझते हैं और सब को माफ भी काफी जल्दी कर देते हैं इनका शुबंक दो होता है ये लोग काफी भावुक और समवेदन शील होते हैं और दूसरों के अपनी तरफ अकरशित करते हैं हेमन दाम के लोगों का ग्रह स्वामी चंद्रमा होने के कारणी हमेशा दूसरों की मदद करते हैं ये आत्म विश्वास की कमी होने के कारण भी अपनी योजनाएं पूरी नहीं कर पाते हैं ये लोग मार्ग दर्शन करने में सक्षम और दयालू होते हैं और दूसरों पर बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं और उन्हें शमा भी काफी जल्दी कर देते हैं हेमंद नाम के लोगों की राशी कर्क है और इन्हें लड़ाई जवडों से दूर रहना ही पसंद है आज के वीडियो में बस इतना ही थैंक यू